नमस्कार दोस्तों, sanyam boutique में आपका स्वागत है। आज की वीडियो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। हमारी एक व्यूअर हैं संदीप ढालीवाल, तो उन्होंने हमें एक कमेंट किया था कि सर ऑल ओवर इलास्टिक जो प्लाजो होता है या पैंट होती है उसमें पॉकेट किस तरीके से लगाई जाती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे ऑल ओवर इलास्टिक आपका पैंट हो या प्लाजो हो, आपको पॉकेट किस तरीके से लगानी है। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक। तो चलिए आपका ज्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो आप देख सकते हैं प्लाजो की कटिंग हमने की हुई है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो हमारा ऊपर की तरफ का सवा दो इंच का मार्जिन है, ये हमने एक्स्ट्रा लिया हुआ है, ये इलास्टिक में फोल्ड हो जाएगा। और उसके बाद हमारी प्लाजो की लंबाई है और ये नीचे का एक्स्ट्रा कपड़ा है, ये हमारा बॉटम में फोल्ड हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहले ये देखिए हमारे ये फ्रंट के दो पल्ले हैं और ये हमारे बैक के दो पल्ले हैं। ठीक है, ये छोटे पल्ले जो हमारे ये फ्रंट के हैं और बड़े पल्ले हमारे बैक के हैं। तो इनको साइड में रखेंगे। तो देखिए ये हमने पॉकेट कटिंग की है, पॉकेट हमने कटिंग कर ली है। तो देखिए पॉकेट की जो लंबाई है हमारी साढ़े तेरह इंच है, चौड़ाई हमारी है साढ़े छः इंच और नीचे से भी हमारी ये साढ़े छः इंच चौड़ाई है। ये पॉकेट हम लगाएंगे। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, ये हमारे फ्रंट के दो पल्ले हैं, छोटे पल्ले, और ये बड़े पल्ले बैक के हैं। आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले आपको इसको जोड़ देना है। देखिए इस तरीके से फ्रंट के जो दो पल्ले हैं आसन की सिलाई आपको लगानी है, बैक वाले में भी आपको आसन की सिलाई लगानी है। तो चलिए ये सिलाई आप लगा लें। तो देखिए सिलाई मैंने लगा ली है फ्रंट के और बैक के दोनों पल्लों में, आप देख सकते हैं। तो बैक का जो हमारा पल्ला है इसको साइड में रखेंगे क्योंकि हम पॉकेट लगाएंगे फ्रंट के पल्ले में। इस तरीके से आपको खोल लेना है। आसन की सिलाई लगाने के बाद इस तरीके से आपकी ये आ जाएगी। तो देखिए इस तरीके से इसको सेट कर लें। तो ये जो हमारा मार्जिन है ये हमारा एक्स्ट्रा है, ये हमारा इलास्टिक में फोल्ड हो जाएगा। ठीक है, सवा दो इंच का मार्जिन है हमारा ये। अब देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे ये जो हमारा मार्जिन है ये सवा दो इंच का मार्जिन हमने एक्स्ट्रा ले रखा है। उसके बाद आपको क्या करना है, इंची टेप की मदद से यहाँ से इससे नीचे आपको लगाना है एक इंच का निशान। इस तरीके से एक इंच का निशान आपको लगा देना है। उसके बाद आपको लगाना है एक निशान ढाई इंच पे लगाना आपको। तो ढाई इंच के बाद आपको नीचे की तरफ ले जाने के बाद छः इंच का आपको निशान लगाना है। छः या साढ़े छः इंच का आपको निशान लगा लेना है। ये हमारा पॉकेट का फेस है, छः या साढ़े छः इंच का आप इसको रख लें। इस तरीके से निशान लगा लें आप। देखिए सबसे पहले सवा दो इंच का निशान इलास्टिक का हमारा हो गया, उसके नीचे आपको एक इंच का निशान लगाना है।
तो उसके बाद वहीं पे आपको ढाई इंच का निशान आपको एक लगाना है और ये छः इंच का निशान जो हमारा पॉकेट का फेस है। अब देखिए आपको क्या करना है, अपनी पॉकेट लेनी है। सिंपल इस तरीके से आपको पॉकेट को खोल लेना है। तो आपको क्या करना है, ये हमारी पॉकेट का उल्टी साइड है तो उल्टी साइड को आपको नीचे कर लेना है, सीधी साइड आपको ऊपर कर लेनी है पॉकेट की। तो देखिए पॉकेट की सीधी साइड और पल्ले की सीधी साइड आपको आपस में मिलानी है। ये जो हमारा निशान है, एक इंच वाला निशान है, इस निशान से आपको पॉकेट का किनारा मिलाना है, ठीक है ना। जो हमने एक इंच का निशान लगाया उससे आपको पॉकेट का किनारा मिलाना है इस तरीके से। और यहाँ पे आपको जो ढाई इंच का निशान है वहाँ पे आपको इस तरीके से सिलाई लगानी है, इस तरीके से डब्बी बनानी है। ये हमारा पॉकेट का फेस है। ये सिलाई आपको हाफ इंच के मार्जिन पे लगानी है इस तरीके से, ठीक है, ढाई इंच के मार्जिन से। तो चलिए ये सिलाई मैं लगा लेता हूँ। तो सिलाई हमने लगा ली है इस तरीके से, देखिए इस तरीके से आपको सिलाई लगा लेनी है पॉकेट को सीधी साइड में रखते हुए। अब देखिए यहाँ पे आपको कट लगा लेने हैं इस तरीके से, क्योंकि हम इसको अंदर की तरफ पॉकेट को पलटेंगे। इस तरीके से इसको कट लगाने के बाद अंदर की तरफ आपको इसको पलट लेना है इस तरीके से। यहाँ पे इसको पलटेंगे इस तरीके से, अच्छे से इसके कोने आपको निकाल लेने हैं। देखिए पॉकेट हमारी अंदर की तरफ आ चुकी है, बाहर की साइड में हमने ये लगाई थी। तो इस तरीके से इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे बाहर की साइड में आपको एक पैर की सिलाई लगानी है और पॉकेट का फेस बनाना है इस तरीके से। तो चलिए सिलाई मैं लगा लेता हूँ। तो देखिए सिलाई हमने इसमें लगा ली है, इस तरीके से आपको एक पैर की सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए इस तरीके से आपकी सीधी साइड से ये सिलाई दिखाई देगी। तो अब आपको क्या करना है, सिंपल पॉकेट को इस तरीके से पलट देना है। यहाँ पे इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ पे आपको एक पैर की सिलाई लगा देनी है और इस पर इंटरलॉक वगैरह आपको कर लेनी है। पहले एक पैर की सिलाई लगाएं और फिर इसके ऊपर इंटरलॉक भी आप कर लें नीचे की तरफ। तो देखिए सिलाई लगाने के बाद हमने इस पर इंटरलॉक कर ली है। तो अब देखिए ये हमारी पॉकेट इस तरीके से अब आपको इसको सीधी तरफ कर लेंगे। ये हमारी बाहर की साइड में है, ये देखिए इस तरीके से ये हमारी पॉकेट का फेस है। इस तरीके से इसको देखिए आपको सेट कर लेना है बिल्कुल। यहाँ पे इस तरीके से आपको इसको देखना है बिल्कुल, पॉकेट को बिल्कुल आपके कपड़े में कहीं भी नम ना हो। इस तरीके से रखते हुए जहाँ पे आपका पॉकेट है यहाँ पे चाक से निशान लगा लेंगे एक बार। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको इस तरीके से पक्का करना है, यहाँ पे पक्का करना है और यहाँ पे इस तरीके से सिलाई लगानी है, ठीक है। इस पॉकेट का फेस आपको बंद नहीं करना है, इसको बचा के रखना है। तो देखिए सिलाई हमने लगा ली है यहाँ पे इस तरीके से, देखिए इस तरीके से हमने पॉकेट अटैच कर ली है और पॉकेट का फेस आपको बचा के रखना है सिलाई से।
ठीक है, इस तरीके से आप देख सकते हैं पॉकेट हमारी ये लग चुकी है। यहाँ पे इसको अटैच कर लेना है इस तरीके से। अब देखिए ये जो ऊपर का सवा दो इंच का कपड़ा है, ये इस तरीके से हम इलास्टिक डालेंगे तो ये पॉकेट में कवर हो जाएगा। तो ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अब आपको आगे क्या करना है, इसमें यहाँ पे बैक का पल्ला ले लेना है। इस तरीके से बैक का पल्ला लेंगे, इसके ऊपर आपको रखना है। यहाँ पे इसको रखेंगे, इसको सीधा कर लेते हैं एक बार। यहाँ पे इसको देखिए रखेंगे, सिलाई लगा देनी है इस तरीके से दोनों साइड में। सिलाई लगाते समय आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये पॉकेट का जो फेस है इसको पीछे की तरफ करना है। ये सिलाई में आपको नहीं लगा देना, इसके ऊपर आपको सिलाई नहीं लगानी है, यहाँ पे फेस आपको बचा के रखना है। तो ये सिलाई आप लगा लें। तो देखिए सिलाई मैंने इसमें लगा ली है दोनों तरफ। अब देखिए इसको मैं सीधा कर लेता हूँ एक बार, सीधा करके दिखाता हूँ आपको। तो देखिए इसको मैंने सीधा कर लिया। ये देखिए ये हमारी पॉकेट लग चुकी है इस तरीके से। अब यहाँ से इसको देखिए हम फोल्ड करेंगे एक बार। ये देखिए यहाँ से अंदर से मैं आपको दिखा देता हूँ इसको। ये देखिए यहाँ पे हमारी पॉकेट लगी हुई है। ठीक है, सवा दो के बाद एक इंच का निशान जो हमने लगाया था। अब इतना यहाँ से फोल्ड करके हम इसमें इलास्टिक डाल लेंगे और ये इसके ऊपर कवर आ जाएगा। ठीक है, पॉकेट इसके अंदर कवर हो जाएगी, बिल्कुल सफाई से आपकी पॉकेट लग जाएगी। तो चलिए आप इलास्टिक डाल लें। तो मैं भी इसमें इलास्टिक डाल लेता हूँ। तो देखिए इलास्टिक हमने इसमें डाल ली है और पॉकेट हमारी एकदम इसके अंदर फिक्स आई है, बिल्कुल फिनिशिंग से हमारी ये पॉकेट लगी है। आपको इस तरीके से पॉकेट लगानी है। एक बार मैं इसको सीधा करके दिखा देता हूँ आपको। इस तरीके से इसको सीधा कर लेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पॉकेट हमारी लग चुकी है। ऑल ओवर इलास्टिक प्लाजो हो या पैंट हो, आपको इस तरीके से पॉकेट लगानी है। तो ये बिल्कुल आसान तरीका है पॉकेट लगाने का। तो देखिए अंदर की साइड से भी हमारी पॉकेट एकदम फिक्स हो गई है इलास्टिक में, और बाहर की साइड से भी हमारी पॉकेट एकदम फिनिशिंग से लगी है। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, पॉकेट की जो हमारी दूरी है इलास्टिक से ढाई इंच की हो। ये देखिए ढाई इंच हमने रखा हुआ है इसको, शुरू में हमने निशान लगाया था, ढाई इंच की दूरी आपको रखनी है पॉकेट की इलास्टिक से। तो पॉकेट हमारी लग चुकी है, आपको इस तरीके से पॉकेट लगानी है। बिल्कुल आसान तरीका है और बिल्कुल सही तरीका है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो अगर आपको पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहे।